Welcome to Bhai Ki Padhai subscriber, और जिन्होंने नहीं किया वो कर दो।
और भाई सब सही चल रहा है? थोड़ा अपने खाने पीने पे भी ध्यान रखा करो। भाई खाने के मामले में दो चीजों को कोई बीट नहीं कर सकता, एक माँ के हाथ का खाना और दूसरा दोस्त के पैसों से मिला कैंटीन का खाना। कैंटीन में घुसते ही ऐसा लगता है जैसे हम कोई डाकू हैं और जंगल में घुसे हों। जो दोस्त दिखा उसे ही लूट लिया। पर उल्टा भी हो जाता है, जब तुम अपने पैसों से कैंटीन जाओ, मतलब वो बच्चे दिखते हैं जो साला सालों तक नहीं दिखे थे। जैसे ही हमारे हाथ में खाना आता है, पता नहीं एकदम से कहां से प्रकट हो जाते हैं ये लोग। एक बाइट बोलकर आधा खाना लूट लेते हैं। अरे रे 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 रे, पूरे साल ऑनलाइन क्लासेस अटेंड करने वाले लोग क्या जाने कैंटीन को अपना अड्डा बनाने का स्वाद। खैर कैंटीन में तो लूटने लुटाने का सिलसिला चलता रहेगा। तो चलो शुरुआत करते हैं science के तीसरे चैप्टर की, Metals and Non Metals. जब तुम किसी मॉल में घुसते हो और एक बक्से से निकलते हो तो एक बीप की साउंड आती है ना, तो जिस मटेरियल की वजह से वो बीप की साउंड आती है उसको हम Metals कहते हैं। ये बात कह के cbse वाले ये चैप्टर को 2 मिनट में खत्म कर सकते थे, लेकिन नहीं, उन्हें चाहिए था लंबा चौड़ा 20 पेजेस का चैप्टर। तो भाई साहब अब उसी को पढ़ेंगे। कहानी की शुरुआत ऐसे होती है। इस दुनिया में 118 यानी 118 एलिमेंट्स हैं। इन एलिमेंट्स को हम उनकी प्रॉपर्टीज के बेसिस पर दो कैटेगरीज में बांट सकते हैं और वो कैटेगरीज है Metals and Non Metals. तो चैप्टर की शुरुआत करेंगे Metals और Non Metals की फिजिकल प्रॉपर्टीज से। पहले बात करेंगे Metals की। तो प्योर स्टेट में Metals का सरफेस शाइनी होता है, यानी चमचमाता हुआ, और उनकी इस प्रॉपर्टी को मेटेलिक लस्चर कहते हैं। दूसरा, Metals सख्त लौंडों की तरह होते हैं, यानी सख्त और जो आसानी से ना पिघले। बोले तो वो बहुत हार्ड होते हैं और उनका मेल्टिंग पॉइंट बहुत हाई होता है, पर ये सख्ती किसी मेटल में ज्यादा होती है तो किसी में कम। बात करते हैं अगली प्रॉपर्टी की। तो Metals को मार मार कर मार मार कर थिन शीट्स में कन्वर्ट किया जा सकता है। उसकी इसी प्रॉपर्टी को मेलिएबिलिटी कहते हैं। गोल्ड और सिल्वर सबसे ज्यादा मेलिएबल Metals हैं। सोचो अगर तुम मेटल होते तो तुम्हारी मार्कशीट देखकर तुम्हारे घर वाले भी तुम्हें मार मार कर शीट बना देते। Metals से थिन वायर्स भी बनाई जा सकती है। उनकी इस एबिलिटी को डक्टिलिटी कहते हैं।
और गोल्ड सबसे डक्टाइल मेटल है। Metals स्नोरस भी होते हैं। Metals को जोर से मारने पर साउंड निकलती है, बस उन्हीं Metals को स्नोरस कहते हैं और प्रॉपर्टी को स्नोरिटी। मेटल हीट और इलेक्ट्रिसिटी दोनों के ही गुड कंडक्टर्स हैं। और ये बात तो तुम पहले से ही जानते होगे, कॉपर और silver best conductor of heat हैं। तो दोस्तों ये प्रॉपर्टीज और इन प्रॉपर्टीज के मतलब याद कर लेना। कर लेना क्या, याद हो ही गई होंगी, कुछ खास इतना है नहीं। और ये जो फिजिकल प्रॉपर्टीज मैंने मेटल की बताई हैं, ये सब नॉन मेटल में नहीं होती हैं। अब जो आगे मैं छोटे छोटे पॉइंट्स बताऊंगा वो थोड़ा इंपॉर्टेंट हैं, उन पर क्वेश्चन आ जाते हैं। तो सुनो, सारे Non Metals या तो सॉलिड हैं या गैस। बस ब्रोमाइन एक ऐसा नॉन मेटल है जो लिक्विड है। ऐसे ही सारे Metals रूम टेम्परेचर पर सॉलिड होते हैं, बस मर्क्यूरी ऐसा मेटल है जो लिक्विड होता है। याद है ना, मेटल सख्त लौंडे होते हैं, आसानी से नहीं पिघलते, मतलब उनका मेल्टिंग पॉइंट हाई होता है। पर गैलियम और कैशियम दो ऐसे मेटल है जिनका मेल्टिंग पॉइंट लो होता है। अगर ये Metals लड़के होते तो लड़की ने बस देखकर स्माइल कर देना, तो ये तो अमेज़न पर शादी के लिए शेरवानी ढूंढने निकल जाएंगे।
ओ MUMMY MERI SHADI कर दो JUNE या JULY में, मम्मी मेरा दिल नहीं लगता 10वीं की पढ़ाई में।
अब अगला पॉइंट सुनो, आयोडीन एक नॉन मेटल है पर लस्चरस है, यानी शाइनी, जो कि जनरली Metals की प्रॉपर्टी होती है। अगला पॉइंट तो तुम्हें हैरान ही कर देगा। ये याद है ना, Metals हार्ड होते हैं। अच्छा, तो कार्बन एक नॉन मेटल है और कार्बन अलग अलग फॉर्म्स यानी अलग अलग रूप में भी एग्जिस्ट करता है। इन फॉर्म्स को एलोट्रोप कहते हैं। तो कार्बन जो कि एक नॉन मेटल है, उसी का ही एक एलोट्रोप हार्डेस्ट नेचुरल सब्सटेंस है, जिसको डायमंड के नाम से जाना जाता है। ऐसे ही कार्बन का एक और एलोट्रोप है ग्रेफाइट, जो कि इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्टर है। एक पॉइंट ये है कि जो अल्काली Metals हैं यानी लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, वो सॉफ्ट होते हैं, इतने सॉफ्ट कि तुम चाकू से उन्हें काट कर अलग कर दो, उनका मेल्टिंग पॉइंट भी ज़्यादा नहीं होता। तो दोस्तों ये जो सारे पॉइंट्स मैंने अभी बताए ये एक्सेप्शंस हैं, तो एग्जाम में इन एक्सेप्शंस पर 1 मार्कर क्वेश्चन आ जाते हैं। अब हम पढ़ेंगे केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मेटल। ये चैप्टर मेनली Metals पर ही है, पता ही नहीं नाम में नॉन मेटल क्यों ही लिखा हुआ है। आओ तो स्टार्ट करते हैं केमिकल प्रॉपर्टीज।
जो मेटल है वो ऑक्सीजन से रिएक्ट करके मेटल ऑक्साइड बनाते हैं। अच्छा ये बताओ, मेटल ऑक्साइड एसिडिक होते हैं या बेसिक? अरे रे, पिछले चैप्टर में ही बताया था, नहीं याद? मेटल ऑक्साइड बेसिक नेचर के होते हैं और non metal oxide acidic nature के। ये तो बच्चों वाली बात हुई, लेकिन अब हम बात करेंगे एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स की। पहले ही बता रहा हूं, एग्जाम में इससे रिलेटेड सवाल आते हैं, तो ध्यान से सुनो और समझो। एम्फोटेरिक ऑक्साइड वो मेटल ऑक्साइड हैं जो एसिडिक और बेसिक दोनों बिहेवियर शो करते हैं। इनके एग्जाम्पल हैं ZnO, Al2O3। तो यारो अब रिएक्शन का एक रेट भी होता है। कोई रिएक्शन बहुत जल्दी होता है तो कोई आराम आराम से। ऐसे ही अलग अलग Metals ऑक्सीजन के साथ अलग अलग रिएक्टिविटी दिखाते हैं। जैसे सोडियम और पोटेशियम ऐसे मेटल हैं जो विगरसली रिएक्ट करते हैं। अगर इन्हें खुले में रख दो तो ये आग पकड़ लेंगे, इसलिए इनको केरोसिन ऑयल में स्टोर किया जाता है। वहीं सिल्वर और गोल्ड ऐसे Metals हैं जो ऑक्सीजन से किसी भी टेम्परेचर पर रिएक्ट नहीं करते। ऐवें ही महंगा थोड़ी है सोना। शक्ति भाई शक्ति, तुम भी अपने अंदर शक्ति लाओ, देखना फिर तुम्हारे भी भाव बढ़ जाएंगे। चलो अब अपनी पुरानी यादें ताज़ा करते हैं। ये बताओ तब क्या होगा जब मेटल का रिएक्शन एसिड से करवाएंगे? अब कई बच्चे ऐसे होंगे जिनके दिमाग में ये बात आ रही होगी, अरे यार ये पिछले चैप्टर में पढ़ा तो था पर अब याद नहीं आ रहा। तो इसलिए कहते हैं अगर केमिस्ट्री में पुरानी बातों को याद रखोगे तो बहुत एडवांटेज मिलता है। तो रिएक्शन है ये, metal plus acid gives salt plus hydrogen gas. लगाना कुछ देखा देखा सा। अच्छा चलो अब फिर इसी रिएक्शन से रिलेटेड एक एक्सेप्शन की बात कर लेते हैं। जब कोई मेटल निट्रिक एसिड यानी HNO3 से रिएक्ट करता है तो H2 gas produce नहीं होती है, क्योंकि HNO3 strong oxidising agent है। ये H2 को ऑक्सीडाइज करके H2O में कन्वर्ट कर देता है। ऑक्सीडाइजेशन एजेंट वो होते हैं जो किसी और का ऑक्सीडेशन कर दे और खुद का रिडक्शन करवाए। और ऑक्सीडेशन फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा था, याद आया ना? ऑक्सीडेशन का मतलब है ऑक्सीजन का ऐड होना या फिर हाइड्रोजन का रिमूव होना। देखो भाई सिंपल है, पुरानी बातें अगर याद नहीं है तो है है करते रह जाओगे।
अच्छा एक बात और, बस दो ऐसे मेटल हैं जो HNO3 से रिएक्ट करके H2 gas produce करते हैं, और वो भी वेरी डाइल्यूट HNO3 के साथ। और वो दो Metals हैं मैग्नीशियम और मैग्नीस। चलो यार, आज फैक्चुअल चीजें कुछ ज्यादा ही हो गई, इनको एक बार याद कर लोगे तो क्वेश्चन इजी लगने लगेंगे, क्योंकि यहां से डायरेक्ट क्वेश्चन ही आने हैं। अगला एपिसोड थोड़ा समझने का है, तो मस्त नहा धोकर देखना। अगर आलस में ना कर पाओ तो कम से कम मुंह धोकर ही आ जाना। चलो फिर मिलते हैं अगले एपिसोड में। ऑल्सो अगर तुम्हारा सही में ये हाल है,
ओ मम्मी मेरी शादी कर दो जून या जुलाई में, मम्मी मेरा दिल नहीं लगता 10वीं की पढ़ाई में,
तो तुम्हें चाहिए cheat sheet. तुम्हारे भाई ने खुद ये बुक बनाई है, तुम्हारा दिल भी लगेगा पढ़ाई में, तुम टॉप भी करोगे और फिर अल्टीमेटली बढ़िया बढ़िया रिश्ते आएंगे। Order now, link in description.
Crack it.